Welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं लेटेस्ट टेन GI Tags जो 2023 एंड 2024 में प्रोडक्ट्स को दिए गए हैं। ठीक है, GI Tags आपको पता है आपका कितना इंपॉर्टेंट पोर्शन है करंट अफेयर्स का। ठीक है, हर एक एग्जाम में आपका पूछा जाता है। क्लियर, तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम इस वीडियो में latest ten to twenty GI Tags हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, साथ में प्रैक्टिस करेंगे हम इनके प्रैक्टिस MCQs। क्लियर, ठीक है, तो इसकी भी पीपीटी आपको मिल जाएगी हमारे Telegram चैनल पे। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है भाई, अब पहले देख लो कौन कौन से दस GI Tags हैं जो हम लोग इस वीडियो सेशन में कवर करने वाले हैं। प्लस लास्ट में मैं आपको दस और की लिस्ट दे दूंगा मैप के साथ, वो भी आप लोग रीड आउट कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको पहले दे रखी है क्या, सिमलीपाल काई चटनी। क्लियर, सिमलीपाल काई चटनी, ये जो आपका प्रोडक्ट है ये आपको पता है भाई कौन सी दैट इज आता है, कौन सी स्टेट से है ये। क्लियर, तो ये है आपका भाई उड़ीसा का। क्लियर है, सिमलीपाल काई चटनी जो है ये आपका उड़ीसा का है। क्लियर, उड़ीसा का है। ठीक है, नेक्स्ट है उड़ीसा का खजुराही गुदा, ये भी आपको पता है कहाँ का है, उड़ीसा का है, आपने पता चल गया भाई आपको नाम से ही। नेक्स्ट आपके पास जाता है आ, काचिची कारेक। काचिची कारेक ये कहाँ का है भाई, ये प्रोडक्ट आपका काचिची कारेक ये आपको मिलेगा गुजरात का। ये डेट्स हैं, ठीक है, क्या है ये, ये आपको डेट्स देखने को मिलती हैं। कालो नूनिया राइस, कालो नूनिया राइस ये आपका है वेस्ट बंगाल का। क्लियर, वन बाई वन आपको बताऊंगा इनकी स्पेशलिटी क्या है जो एग्जाम में आपसे पूछी जाती है। रामबन अनारदाना आपको पता है भाई हमारे जम्मू एंड कश्मीर का है। ठीक है, आ, पालानी पंचमित्रम ये क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, तमिलनाडु। ठीक है, ये एज आ टेम्पल्स में एज आ प्रसाद, ठीक है, प्रसाद दिया जाता है, सर्व किया जाता है। क्या है ये, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। गुलबर्गा तूर दाल, गुलबर्गा की तूर दाल ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आपका कर्नाटका, ठीक है, कर्नाटका की स्टेट का है ये आपका GI प्रोडक्ट। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास जादेरी नामाकट्टी, ये हम लोगों ने लास्ट जो करंट अफेयर सेशन था वहां पे भी मैंने आपको अच्छे से इन डिटेल समझाया था ये। ठीक है, ये भी आपका है तमिलनाडु। बसोली पश्मीना आपको पता है Jammu and Kashmir. Clear, next आपके पास मिर्चा राइस, ठीक है, कौन सा वाला, दैट इज मिर्चा राइस, ये है आपका बिहार का। क्लियर, तो आओ भाई इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं इन डिटेल। पहली चीज आपको मालूम क्या होना चाहिए भाई GI Tags के बारे में कि GI टैग जो है ये इशू कौन करता है। ठीक है, हु इश्यूज GI टैग। ठीक है, GI टैग आपका इशू कराया जाता है किसके द्वारा भाई, GI इंडिकेशन रजिस्ट्री होती है under department of industry promotion and internal trade. ठीक है, ये आपको याद रखना है, डिपार्टमेंट ऑफ, ठीक है, department of industry promotion, industry promotion Okay, industry promotion and internal trade, internal trade, ठीक है। तो इसके साथ मिनिस्ट्री कौन सी लिंक्ड होती है ये भी आपको याद रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ, ठीक है, commerce and ministry of commerce and industry, clear. ये आपका इश्यू करते हैं आपका GI Tag. GI Tag आपका दिया किसको जाता है? ये एक नाम या फिर सिंबल होता है जो आपका डुप्लीकेसी को चेक करते हैं कि भाई वो जो प्रोडक्ट है वो ओरिजिनल ही होगा, वहां का कोई specific area, geographical specific geographical location या स्पेसिफिक जियोग्राफिकल एरिया में ही मिलता है किसी कंट्री को, किसी स्टेट को या किसी लोकेशन को, ठीक है। ये आपने याद रखना है GI के बारे में, ठीक है। GI आपका कौन से एक्ट के अंदर आता है भाई, याद रखना है, registration and protection act 1999, clear. 1999 का जो आपका रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंडर हम लोग इश्यू करते हैं GI Tag को, क्लियर। GI Tag जो है ये आपका किसी प्रोडक्ट को दिया जाता है स्पेसिफिक जियोग्राफिकल ओरिजिन को, जो इंश्योर करता है उस गुड की क्वालिटी को और रेप्यूटेशन की उस स्पेसिफिक लोकेशन की, क्लियर है भाई, ठीक है, याद रहेगा ये चीज। चलें बढ़े अब हमारे नेक्स्ट पोर्शन पे, ठीक है। तो ये सब मीनिंग्स मैंने बता रखा है आपको। हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है भाई, स्पेसिफिक जियोग्राफिकल products को मिलता है, ये आपको मैंने अभी बताया। एक्सक्लूसिव यूजेज राइट होते हैं इसमें, शील्ड होता है कि भाई कॉपीराइट कोई ना करे, और लिमिटेशन इसकी होती है कुछ कि हाँ, एक चीज़ याद रखना कि सेम प्रोसेस से सेम चीज़ कोई और भी बना सकता है, इसमें ऐसा कोई बैन नहीं है, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है आपने। और इसकी वैलिडिटी टेन ईयर्स तक होती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलो भाई, ओवरसाइट कौन होता है? Department of promotion and industry and internal trade, clear है, ministry of commerce and industry. चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई, हमारे पास क्या था, that is Similipal काई चटनी। सिमलीपाल काई चटनी हमने अभी देखा था, कहाँ का है ये भाई? उड़ीसा का। कहाँ का? उड़ीसा का, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रेड वीवर एंट, क्लियर। ये आपने याद रखना है, रेड वीवर एंट, ये काफी न्यूट्रिशनल होता है, इसमें काफी आपको क्या उड़ीसा की मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलता है। यहाँ के जो ट्राइबल्स हैं ये इसको कंज्यूम करते हैं, ये काफी न्यूट्रिशन होता है, टेस्ट भी अच्छा होता है और इसमें प्रोटीन भी काफी अच्छा खासा होता है। इसमें बी ट्वेल्व आपको देखने को मिलता है, vitamin B twelve, magnesium, potassium, iron, ये सभी चीजें इसमें आपको रेड वीवर एंट में आपको देखने को मिलता है। तो ये कहाँ पे पाई जाती है? मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा, ये आपने याद रखनी है, क्लियर, ठीक है, याद रहेगा। Ants rich in proteins, vitamins, boost immunity, medicinal oil, aids babies, treats diseases, ठीक है। ये जो आपकी कौन सी है, सिमलीपाल काई चटनी, ये आपको याद रखनी है, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक फ्लो चार्ट बना रखा है, ये आपको याद रखना है। मेन चीज आपको याद क्या रखना है, ये ये जो काइज है, ठीक है, इसको काई बोलते हैं, रेड वेवर्स आंट को काई बोलते हैं। काई जो है ये आपका एक बायो कंट्रोल एजेंट है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज है आपका, ये एक बायो कंट्रोल एजेंट है। और ये आ, किसके बेसिस पे जिंदा रहती हैं, खाती क्या हैं ये, फेड ऑन स्मॉल इंसेक्ट्स, जैसे बीटल्स हैं, फ्लाइज हैं, उसके बाद हाइमोनटेरपेन हैं, ये सभी चीज़ें ये खाती हैं, ठीक है। इनवर्टेब्रेट्स को खा के ये जिंदा रहती हैं, ये आपको याद रखना है। क्या भाई, ये आपकी हैं रेड वीवर आंट्स, ठीक है, क्लियर। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपको याद रखनी है इस प्रोडक्ट से रिलेटेड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया है, काई that is red weaver ant scientifically called Oecophylla smaragdina, ये आपको नाम याद रखना है भाई, ठीक है। ओसोफिलिया समारा समारगडिना, ओके, ओसोफिलिया समारगडिना, ये इसका साइंटिफिक नेम है, साइंटिफिक नेम आपसे पूछे जाते हैं। They feed on small insects and other invertebrates, बिल्कुल सही बात है। Kais are by bio control agents, बिल्कुल सही बात है। तो आपका ऑप्शन डी ऑटोमेटिकली हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर अबाउट दिस, ठीक है भाई। आ जाओ नेक्स्ट हमारे पास क्या है, उड़ीसा का खजूरी गुड़ा। खजूरी गुड़ा, गुड़ा से आपको मैंने uh, क्या बताया था, गुड़ा, गुड़ मतलब गुड़ा, गुड़ा ये क्या है, जैगरी है, कुछ भी नहीं है, that is a jaggery, natural jaggery है जो आपका डेट पाम ट्रीज से आ, ली जाती है, Gajapati district of Odisha. Clear, Odisha का प्रोडक्ट है खजूरी गुड़ा, क्लियर है, याद रखना है। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है भाई आ, काची कारेक। काची कारेक, अब काची कारेक क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, ये एक डेट है, क्लियर, नथिंग डेट मतलब के खजूर, ठीक है। इसको गुजरात, ये आपको गुजरात में पाई जाती है, अभी हाल ही में इसको GI Tag मिला है। ये आपकी 400 से 500 साल पुरानी है। जब यहाँ पे अरब्स आए थे तो north western border of India में जब अरब आए थे तो अरब्स ने ये लाया था, तो तब से ये कच्छ, कच्छ एरिया में आपकी ये पाई जाती है। Dates in Kutch, history historically linked है ये आपके सेटलर्स जब अरब आए, अरब अरेबियंस आए थे वहाँ पे, उस समय जो गार्डनर्स थे उन्होंने ये जो लगाया था वहाँ पे, तो ये वहाँ पे हार्वेस्ट किया था खलाल स्टेज ऑफ फॉर स्वीटनेस, ठीक है, मिठाई मीठे में खाया जाता है, ये आपको पता ही है। डेट्स, तो ये डेट्स है कहाँ का, गुजरात का, कच्छ में ज़्यादातर पाया जाता है, 400 से 500 साल पुराना है, ये आपको याद रखना है। तो ये है गुजरात का प्रोडक्ट, क्लियर, कहाँ का है, गुजरात का प्रोडक्ट। देख लो भाई अभी तक हमने जितने किए। नेक्स्ट वन काची कारेक गुजरात, बिल्कुल भाई क्या है ये डेट्स हैं, हमें पता है भाई, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास है सिमलीपाल काई चटनी, कहाँ का है, उड़ीसा, बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है। रामबन अनारदाना जम्मू एंड कश्मीर, क्लियर, अभी हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में भी, आप टेंशन नहीं लो। रामबन है, उसके बाद में पश्मीना है आपका, तो ये सभी चीजें। नेक्स्ट आपके पास कालो नूनिया राइस, ठीक है, कालो नूनिया राइस वेस्ट बंगाल का प्रोडक्ट है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, किंग ऑफ राइस, ये आपको याद रखना है, किंग ऑफ राइस, ठीक है। ये राइस की वैरायटी है वेस्ट बंगाल की, नॉर्थ बंगाल में इसको किंग ऑफ राइस कालो नूनिया कहा जाता है। कालो नूनिया नाम आपको पता है, किंग ऑफ राइस इसको कहा जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ क्रॉप नहीं है, ये एक सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिस भी है, ठीक है, याद रखना है आपने। ये क्या है? ये सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिस, ठीक है, याद रहेगा। Kulia Nunia rice, king of rice, West Bengal, ठीक है, वेस्ट बंगाल, ठीक है जी। चलो आ जाओ नेक्स्ट, इसमें एक बार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। A GI is primarily an agricultural, natural, manufactured product, handicrafts and industrial goods. ठीक है भाई, geographical indications are covered under the Paris Convention and Protection of Industrial Property. तो बिल्कुल दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है। यहाँ पे जो D G I I regarding, G I tag के रिगार्डिंग आपको दे रखा है। यहाँ पे नेशनल के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, इंटरनेशनल भी इन्होंने बताया कि भाई जो जी आई है वो आपका कवर होता है किसके अंडर, याद रखना पेरिस कन्वेंशन, ठीक है, ये पॉइंट आपने याद रखना है, पेरिस कन्वेंशन, ठीक। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की ओर। रामबन का अनारदाना, ठीक है, अगर आप लोगों ने जम्मू एंड कश्मीर घूमा है या फिर जे एंड के आप लोग आए हो बाई रोड, ठीक है, याद रखना कहां से, बाई रोड। तो बाई रोड जब आते हैं आप जम्मू से श्रीनगर, ठीक है, जम्मू से श्रीनगर आते हैं तो बीच में आपको पीड़ा, ओके, पीड़ा एक जगह पड़ती है, वहां पे आपने फेमस राजमा चावल जरूर खाए होंगे, ठीक है, राजमा चावल आपने जरूर खाए होंगे। अब सर राजमा चावल का यहां से क्या लिंक, तो भाई राजमा चावल के साथ वहां पे चटनी आपको दी जाती है, वो चटनी किसकी बनी होती है आपकी, प्याज प्लस अनारदाने की चटनी होती है वो। तो ये अनारदाना जो है रामबन का, रामबन डिस्ट्रिक्ट का, उसको अभी अभी क्या मिला है, GI Tag मिला है। क्लियर, याद रखना, वाइल्ड फ्रूट ट्री होता है ये, द्रूनी इसको लोकली कहा जाता है, ये आपने याद रखना है, रामबन का अनार दाना, ठीक है। चलो बढ़ते हैं हम भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्लियर, अब which of the following और हैव और has accorded geographical indication status, इनमें से किस किस को जियोग्राफिकल इंडिकेशन स्टेटस मिल चुका है? बनारस का ब्रोकेड्स एंड साड़ीज, तिरुपति का लड्डू, इन दोनों को तो मिल चुका है भाई बिल्कुल, ठीक है, हैज बीन और have been accorded बिल्कुल हो चुका है। राजस्थान की दाल बाटी चूरमा को अभी तक नहीं मिला है, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, ठीक है, वन एंड थ्री, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास इंपॉर्टेंट, ये जो प्रोडक्ट है ये इंपॉर्टेंट है, क्यों भाई? पलानी पंच पंचमिर्थम, पलानी पंचमिर्थम याद रखना है आपने, ये आपका टेम्पल की ऑफरिंग के लिए एज अ प्रसादम दिया जाता है, ठीक है, मतलब प्रसाद एज अ ऑफर किया जाता है। जब आप टेम्पल में जाते हैं तो पूजा पाठ के बाद वहां पे प्रसाद बंटता है, ठीक है, तो ये क्या एज अ प्रसाद बांटा जाता है, तो इसको भी एक GI Tag मिला है, ये आपका तमिलनाडु का है, क्लियर, तमिलनाडु स्टेट है, ठीक है, ऑफरिंग इन तमिलनाडु। ये किस किस से बना होता है? बनानाज, जैगरी, घी, honey plus cardamom, cardamom that is इलायची, ठीक है, इन चार प्रोडक्ट से बना होता है ये आपका पलानी पंच मिर्थम, ठीक है, पलानी पंचमिर्थम, एक दो तीन चार एंड पांच, तो ये पांच से आप पंचमिर्थम याद रखेंगे। ये आपका यूनिक, ठीक है, यूनिक एक आपका GI प्रोडक्ट बन जाता है कि भाई इसको एज अ प्रसाद दिया जाता है। इतने सारी चीजों को मिक्स करके हम लोग क्या कहते हैं, पलानी पंचम मीर्थम, ठीक है, पलानी पंचमीर्थम, ये आपने याद रखना है, एज अ प्रसाद दिया जाता है तमिलनाडु में भाई। क्लियर। चलो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है भाई, देखो ये सभी चीजें मैं करंट अफेयर्स के पोर्शंस में आपको कवर करवा चुका हूं, इसीलिए बीच बीच में ऐसे क्वेश्चन डाल रखे हैं, ठीक है। तौ हलोफ्यून, a medium of heavy compactive women good quality fabric is which of the following state, कहां से है? तो ये आपको मिजोरम से देखने को मिलता है, ठीक है। अब मुझे आप लोग बताइए, गमछा, गमछा जो है इसको भी अभी हाल ही में GI Tag दिया गया है, तो गमछा जो है ये आपका कौन सी स्टेट का है? क्लियर, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, हम लोग बढ़ते हैं आगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास भाई क्या, गुलबर्गा तूर दाल। यस, गुलबर्गा तूर दाल, ये आपका हैदराबाद, क्लियर, किसको? हैदराबाद में दिया गया है, कर्नाटका, क्लियर, हैदराबाद में, कर्नाटका में गुलबर्गा तूर दाल। इसमें आपको ये, इसकी एक यूनिकनेस क्या है भाई, आपको इसमें कैल्शियम भी देखने को मिलता है, ओके, पोटेशियम भी देखने को मिलता है, ठीक है, तो काफी अच्छी दाल होती है, ये आपको यहाँ पे फोटो में दिख रहा होगा, ठीक है। इसकी जो सॉइल होती है वो रिचनेस होती है किसमें, कैल्शियम में और पोटेशियम में, that's why जो गुलबर्गा तूर दाल है ये आपकी हैदराबाद में दिया गया है इसको GI Tag. ये इसका जो टेस्ट, इसका अरोमा जो है वो काफी अच्छा होता है, और इसको आप लोग ये है कि जब, हाँ यही वो दाल है, अगर आ, कोई बच्चा पीजी में रहा हो या फिर कोई बच्चा रूम रेंट वेंट पे लेके बैठा हो, तो वहाँ पे आप जब जाते हो राशन स्टोर में तो दाल लेने जाते हो, तो वहाँ पे जो राशन स्टोर वाला बोलता है कौन सी दाल दो, स्टूडेंट दाल, तो इसी को स्टूडेंट दाल भी कहते हैं। स्टूडेंट दाल माने के ये आपकी जल्दी बन जाती है, क्लियर, ये इस पॉइंट से आपको ये याद रहेगी, स्टूडेंट दाल that is Gulbarga तूर दाल, ठीक है, हैदराबाद कर्नाटका, ये आपको याद रखना। हाँ ये याद रखना है आपने, ये एक खारिफ क्रॉप है, क्लियर, गुलबर्गा तूर दाल। चलो <clears throat> जादेरी नामाकट्टी, जादेरी नामाकट्टी ये कहाँ है भाई, तमिलनाडु में। कहाँ पे? तमिलनाडु में। ये मैंने आपको बताया था। क्या है ये आपका, कुछ नहीं है भाई, ये क्ले स्टिक्स हैं, क्लियर, क्या है ये, क्ले स्टिक्स, ठीक है, क्ले स्टिक्स हैं जिनको आपका मिला है किसमें, त्रिवंडपुरम में, त्रिव तिरुवन्नामलाई, तिरुवन्नामलाई विलेज है जो आपका तमिलनाडु का, वहां पे इनको दिया गया है। 120 फैमिली जो है चायर तालुक के ये नामाकट्टीज बनाते हैं ये, ठीक है, नामाकट्टीज। तो ये आपको यहाँ पे फोटो दिख रहा होगा नामाकट्टी का, क्लियर है, समझ आई कहाँ का है भाई ये प्रोडक्ट आपका, that is Tamil Nadu. क्या, जादेरी नामाकट्टी क्ले स्टिक्स, ठीक है, क्ले स्टिक्स, ठीक है। मालाबार पेपर इंपॉर्टेंट है, ये प्रीवियस ईयर पेपर में आपसे पूछा जा चुका है भाई। मालाबार पेपर जो है ये आपका केरला का है, क्लियर, केरला।
चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट पे, बसोली पश्मीना इंपॉर्टेंट वन, ठीक है। बिशोली, बसोली पश्मीना इंपॉर्टेंट वन क्यों? क्योंकि अपने जे एंड के का नाम यहाँ पे आ गया। रामबन का अनारदाना हमने अभी देखा, ठीक है। अब मुझे इस, अ, टॉपिक के पे आगे जाने से पहले रामबन अनारदाना को लोकली क्या कहते हैं ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। बसोली पश्मीना आपका जो 100 साल पहले का ओल्ड क्राफ्ट है जम्मू एंड कश्मीर का, इसको अभी अभी क्या मिला है भाई, GI Tag. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपका, अ, बसोली का पश्मीना। बसोली पेंटिंग्स को भी अभी अभी मिला है आपका क्या, GI Tag. ये भी आपने याद रखना है, जो भी आपको न्यूज़ में रहता है वो आपको याद रखनी है। बसोली पेंटिंग्स को भी 2023 में मिला है, बसोली पश्मीना को भी मिला है अभी अभी, ठीक है। ये हैंड स्पन होती है, इसकी सॉफ्टनेस बड़ी अच्छी होती है, फाइननेस इतनी, वो ये आप देख रहे हो ना, इतनी बारीकी से ये बनी होती है कि आप बोलोगे हाँ यार, और हल्की होती है ये, ठीक है। पश्मीना के प्रोडक्ट्स में क्या क्या होता है, शॉल्स होते हैं आपके, मफलर्स होते हैं, ब्लैंकेट्स, बास्केट्स, ये सभी चीज़ें होती हैं आपकी क्या, अ, पश्मीना के प्रोडक्ट्स में। और पश्मीना बनता कहाँ से, ओ, कहाँ से लाते हैं हम, कौन सी गोट्स होती हैं, चंगथंग, चंगथंग गोट्स जो, गोट्स जो होती हैं वो आपकी चंगथंगी माउंटेन्स में मिलती हैं। उसकी जो वूल होती है उससे हम लोग बनाते हैं क्या, that is pashmina के जितने भी आपके प्रोडक्ट्स होते हैं। तिब्बत एंड लद्दाख में ये ज़्यादातर पाई जाती हैं। चांगपा पीपल जो है लद्दाख के, वो ट्रेडिशनल पश्मीना वूल प्रोड्यूसर्स हैं। क्लियर, ये आपने याद रखना है, चांगपा पीपल्स, ठीक है, चांगपा पीपल्स, ठीक, क्लियर, याद रहेगा भाई। चलो चलते हैं हम नेक्स्ट। अभी देखो भाई यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे, Which of the following product has been awarded the GI indication tag in India? Darjeeling tea, अभी लास्ट टाइम मैंने कवर करवाया था। अल्फोंसो मैंगो, बिल्कुल कहाँ का है ये, महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र का है ये, क्लियर है भाई। नेक्स्ट आपके पास आ गया केरला का मालाबार पेपर, तो सभी को मिल रखा है, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपके पास आ जाता है भाई important one, that is मिर्चा राइस, ठीक है। मिर्चा राइस जो है ये आपका बिहार का वेस्ट चंपारण में यहाँ पे इसको GI Tag दिया गया है। मिर्चा या फिर मर्चा राइस, इस, ये रिजेंबल करता है आपका ब्लैक पेपर की तरह, क्लियर, यहाँ से आपको दिख सकते हो साइज और शेप ये ब्लैक पेपर की तरह होता है इसकी। और इसके जो ग्रेन्स होते हैं, मतलब जो इसके दाने होते हैं, ये जो फ्लेक्स आपको दिख रहे हैं, इनकी जो अरोमा, इसकी जो खुशबू होती है और ये जो इनकी साइज होता है वो थोड़ी सी इसको यूनिकनेस दिखाता है किसको, मिर्चा राइस को, ठीक है। और ये नॉन स्टिकी होते हैं और थोड़े से स्वीट आपको लगेंगे जब आप इसको खाओगे। क्लियर, क्लियर याद रखना है आपने, थोड़े क्या होते हैं ये स्वीट होते हैं जब आप इसको खाओगे तो इसका जो है पॉपकॉर्न लाइक अरोमा आता है, जब आप इसको चबाओगे ना तो आपको लगेगा जैसे पॉपकॉर्न जैसे मैं कुछ खा रहा हूं, ठीक है। तो ये था हमारा मिर्चा राइस, कहाँ का ये, that is Bihar, clear, Bihar, West Champaran, ये आपको याद रखना है भाई, वेस्ट चंपारण।
ठीक है भाई, याद रहेगा। चलें बढ़े आगे फिर। चलिए जी, अब आ जाओ भाई, एक बार सारी चीजें जो जो हमने कवर करी हैं इनको देख लेते हैं एक एक बार करके। मिर्चा राइस कहाँ का है भाई? बिहार का, ठीक है जी। मालाबार पेपर केरला का, ठीक है जी। Basohli painting Jammu and Kashmir, J and K का आपका रामबन का अनारदाना, ये भी आपको याद रखना है। दो प्रोडक्ट्स हैं जो करंट न्यूज में थे, याद रखना। वैसे तो हमारे 18 टू 19 प्रोडक्ट्स हैं जम्मू एंड कश्मीर के, बहुत बार रिवाइज करवा चुका हूं, आज नहीं करवाऊंगा मैं आपको, क्लियर। नेक्स्ट आपके पास जादेरी नामा कट्टी तमिलनाडु, ये क्या है भाई आपको, ये आपको क्या देखने को मिलता है भाई? दैट इज क्ले स्टिक्स, ठीक है, क्ले स्टिक्स, क्लियर, याद रखना है आपने। नेक्स्ट है गुलबर्गा तूर दाल कर्नाटका हैदराबाद, दैट इज आपको मैंने क्या कहा था, ये कैसे याद रखना है, स्टूडेंट्स दाल, ओके, स्टूडेंट की दाल, ये स्टूडेंट दाल कहते हैं इसको। अरे यार कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है भाई। चलिए स्टूडेंट दाल याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट आ जाओ, पालानी पंचमिर्थम, ये क्या तमिलनाडु का प्रोडक्ट है जिसको एज अ क्या भोग कैसे चढ़ाते हैं भाई, प्रसादम, क्लियर, प्रसादम, ये आपने याद रखना है। रामबन अनारदाना, यस हमने याद कर लिया। कालो नूनिया राइस कहाँ, वेस्ट बंगाल, इसको हम लोग क्या कहते हैं भाई, किंग ऑफ राइस, ये याद रखना है, king of rice. Next one is Kutchi Kharek, that is Gujarat, ये क्या है भाई आपकी डेट्स हैं, क्लियर, डेट्स हैं, गुजरात कच्छ एरिया। काई चटनी Odisha, clear, Mayurbhanj district, Mayurbhanj district, clear, काई चटनी, ठीक है, याद रखना है आपने। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वन आपके पास थी भाई कौन सी, ओडिशा की खजूरी गुड़ा, दैट इज गुड़ आपका Gajapati area of Odisha, clear, Gajapati area of Odisha, ठीक है भाई। यहां मैं आपको एक मैप दे दूंगा पीपीटी में, इससे आप लोग स्टेट वाइज आपको याद रहेगा क्या, जैसे बसोली, बसोली का पश्मीना पड़ा हमने, कहाँ पे था ये, जे एंड के में, क्लियर, जे एंड के में था आपका, ठीक है। मिर्चा राइस आपका कहाँ था, बिहार में था, ठीक है। और अनारदाना को द्रूनी, लोकली क्या कहते हैं, दरूनी कहते हैं, ठीक है। तवल पुअन, ये मैंने आपको वहां पे क्या नॉर्थ ईस्टर्न में पी वाई क्यू क्वेश्चन था वहां से करवाया था, ठीक है। वेस्ट बंगाल का आपका कालो नूनिया rice, that is king of rice, ठीक है। सिंपली पाल काई चटनी ओडिशा, खजूरी गुड़ा, ठीक है, ओडिशा। जादेरी नाम नामाकट्टी, that is Tamil Nadu, clear, Tamil Nadu. Next is Palani Panchamirtham, that is prasadam, clear. Gulbarga तूर दाल, याद रखना है, गुलबर्गा तूर दाल, ठीक है। सीताफल आपका, ठीक है, सीताफल ये है आपका भाई महाराष्ट्र, याद रखना, ठीक है। सीताफल हो गया, नागपुर के ऑरेंजेस हो गए, प्लस अल्फोंजो मैंगो हो गया, ये सब आपका कहाँ है भाई, Maharashtra. That is next one is Kutchi kharek, that is dates in Gujarat, Gujarat के कच्छ एरिया में आपको ये देखने को मिलता है भाई, क्लियर है, ठीक है, याद रहेंगे ये सब चीजें, ठीक है। हाँ, बाड़मेर की चिलीज, बाड़मेर की चिलीज मतलब कि अब हम आ गए हैं राजस्थान, क्लियर, राजस्थान में क्या है ये बाड़मेर की चिलीज प्लस सनोर घी, ये सनोर घी और बाड़मेर की चिलीज आपको याद रखनी है किससे भाई, ये राजस्थान से, ठीक है। और बाकी एक लिस्ट आपको दे दूंगा भाई यहाँ पे नीचे में आपको, जो 2023 में न्यूज में थे प्रोडक्ट्स, ये भी आप लोग एक बार इनसे भी गो थ्रू हो जाइएगा। क्लियर है भाई? ठीक है। तो कैसा लगा आपको आज का सेशन एक बार आ, कमेंट में जरूर बता दीजिएगा भाई, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगले लेक्चर लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो। God bless you, keep learning, keep sharing.